शाही टुकड़ा नवाबों के बावर्ची खाने से, यानी कि रसोई घर से निकलकर आम आदमी की किचन तक पहुँची एक ऐसी रेसिपी जो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। बनाने में ज़्यादा ट्रिकी भी नहीं है, इसलिए आसानी से बन जाती है। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ शाही टुकड़ा बनाने की रेसिपी जो स्वाद में लाजवाब होती है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। शाही टुकड़ा बनाने के लिए सबसे पहले बनाएंगे दूध की चाशनी, यानी कि दूध और चीनी को मिला करके गरम करेंगे। इसके लिए एक पैन में लेंगे 2 कप दूध और इसके अंदर डाल देंगे वन बाई फोर कप चीनी। अब इसे गैस पर रखकर गरम करेंगे और बीच-बीच में हिलाते रहेंगे। जब तक दूध की चाशनी बनती है हम ब्रेड को काट कर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने जितनी लेयर्स का शाही टुकड़ा बनाना है उतनी ही मात्रा में ब्रेड ले लेंगे। या हम 2 लेयर्स का बना रहे हैं इसलिए हमने यहाँ पर 8 स्लाइसेस लिए हैं। अब सारे ब्रेड्स की साइड्स को हटा देंगे, क्योंकि यदि इसे साइड्स के साथ बनाएंगे तो फिर वो साइड से चूई हो जाता है, यानी कि खाने में टेस्टी नहीं लगता। इसलिए ये ज़रूरी है कि आप ब्रेड की साइड्स को कट कर दें। जो पहले समय में शाही टुकड़ा बनाया जाता था वो मलाई से बनाया जाता था। इसमें मलाई की लेयर्स को एक के ऊपर एक प्लेस करके रखा जाता था और फिर उसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करके और ड्राई फ्रूट से garnish करके सर्व किया जाता था, जिसे कि ओरिजिनली मलाई टुकड़ा कहा जाता था। परंतु धीरे-धीरे इतनी प्योर मलाई मिलना मुश्किल हुआ तो फिर मलाई का स्थान ले लिया ब्रेड ने। तो आज इसी तरह सारे ब्रेड स्लाइस को कट करके तैयार करेंगे। सारे ब्रेड स्लाइसेस की किनारों को हटाकर इस तरह से कट करके तैयार कर लिया है। आप चाहें तो इसे चौरस टुकड़ों में भी काट सकते हैं या कोई भी शेप जो आपको पसंद हो उसमें कट कर सकते हैं। अब इन्हें करेंगे डीप फ्राई। यदि आप चाहें तो इसे तवे पर बटर लगाकर भी सेक सकते हैं, परंतु ऑथेंटिकली जो शाही टुकड़ा बनाया जाता है वो ब्रेड को डीप फ्राई करके बनाया जाता है, इसलिए हम इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब ब्रेड स्लाइसेस को मीडियम हीट पर लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। हमें इनका कलर है वो बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। देखिए ब्रेड है वो लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसी तरह सारे ब्रेड स्लाइस को फ्राई करके किचन टॉवल पर निकाल लेंगे। सारे ब्रेड पीसेस को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया और देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। हमें इसे इतना ही सेकना है, इससे ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है।
दूध की चाशनी भी तैयार हो चुकी है और हमने इसे थोड़ा ठंडा करके हल्का गुनगुना कर लिया है। ब्रेड के पीस को इसके अंदर डिप करेंगे इस तरह से और फिर इसे एक बाउल में सेट करते जाएंगे। इसी तरह सारे पीसेस को बाउल के अंदर सेट कर लेंगे। जो दूध की चाशनी है ये बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज़ जो ब्रेड है वो मैशी हो जाएंगे। सारे ब्रेड के पीसेस को दूध में डिप करके इस तरह से बाउल में सेट कर लिया है। यहाँ हमने टू लेयर्स बनाई हैं, आप जितनी चाहें उतनी लेयर्स बना सकते हैं। क्योंकि हम शाही टुकड़ा बना रहे हैं तो टुकड़ा तो रेडी है, परंतु उसे शाही टेस्ट देने के लिए हम बनाएंगे एक बढ़िया सी रबड़ी। इसके लिए जो हमने ये दूध की चाशनी बनाई थी इसमें ब्रेड का चूरा आ गया है डिप करने के कारण, तो इसलिए इसे एक बाउल के अंदर छान लेंगे। अब इसे वापस डाल देंगे पैन के अंदर और इससे बढ़िया दानेदार रबड़ी मलाई तैयार करेंगे। रबड़ी बनाने के लिए पैन को रखेंगे गैस पर और इसके अंदर तीन से चार बॉयल आने देंगे। दूध में तीन से चार बॉयल आ चुके हैं। अब रबड़ी को बढ़िया सा कलर देने के लिए इसमें डालेंगे कुछ धागे saffron के, जिससे इसमें बहुत ही बढ़िया हल्का येलो कलर आएगा। और खुशबू के लिए ऐड करेंगे वन टेबलस्पून rose water. आपके पास केवड़ा वाटर हो तो आप केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। हल्का सा मिक्स करेंगे और रबड़ी को गाढ़ा तथा दानेदार बनाने के लिए इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ मावा और one by four cup milk maid. ये milkmaid और खोआ हमने घर पर ही तैयार किया है। आप भी चाहें तो इसकी रेसिपी चैनल पर जाकर देख सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। अब इसे चलाते हुए और मिक्स करते हुए लगभग पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे, जब तक कि ये अच्छा गाढ़ा नहीं हो जाता। यदि आपके पास खोया ना हो तो आप उसकी जगह दो वाइट ब्रेड लेकर उनके किनारों को ट्रिम कर दें और उसे क्रम्बल करके दूध में मिला दें। बढ़िया दानेदार रबड़ी तैयार हो जाएगी। पाँच से सात मिनट तक पकाने के बाद देखिए बढ़िया गाढ़ी दानेदार रबड़ी बनकर तैयार है। इस स्टेज पर फ्लेम को ऑफ कर देंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए इसे इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। अब इसे तीन से चार मिनट के लिए हल्का गुनगुना रहने तक ठंडा करेंगे। रबड़ी को तीन से चार मिनट तक ठंडा करने के बाद पोर कर देंगे इन ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर।
आप चाहें तो ब्रेड की हर स्लाइस के बाद भी इसे डाल सकते हैं। और इसी तरह सारी रबड़ी को इनके ऊपर डाल देंगे। ऊपर से garnish करेंगे कटे हुए पिस्ते, बादाम और कुछ सूखी गुलाब की पंखुड़ियों से। और फिर इसे एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रखकर ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। वैसे तो आप चाहें तो इसे गर्म भी सर्व कर सकते हैं। एक घंटे तक फ्रिज में रखने के बाद शाही टुकड़ा सर्विंग के लिए तैयार है। तो आप भी इस टेस्टी सी डिश को ज़रूर बनाइए और हाँ, कोई बहाना नहीं चलेगा कि हमारे पास milk maid नहीं है या खोया नहीं है। यदि milk maid नहीं है तो दूध की क्वांटिटी को दो की बजाय चार कप कर दें और चीनी को फोर्थ की बजाय आधा कप कर दें। और यदि खोया नहीं है तो वाइट ब्रेड को ट्रिम करके क्रम्बल करके डाल दीजिए। बढ़िया दानेदार रबड़ी बनकर तैयार हो जाएगी। पर इस डिश को बनाइएगा ज़रूर। और हाँ, यदि रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe. Follow me on Instagram. Thank you.